Hello people, welcome back to the channel again. Nanoray 7000i वाला racket is on my channel people. Review करने वाले हैं, टेस्ट करेंगे, you guys know the drill, material discuss करेंगे, बनावट डिस्कस करने वाले हैं। इंटरमीडिएट इश बिगिनर्स के लिए तो भाई बहुत तगड़ा रैकेट है ये वाला, but is it worth the money? कौन से कलर्स में आ जाता है, पूरा रैकेट इन आउट खेल के देखेंगे, हर चीज़ हर तरह से रिव्यू करेंगे। I know आप लोगों ने मेरे को बोला था ये रैकेट रिव्यू करने के लिए, इसके लिए भाई रैकेट आया है चैनल के ऊपर। अदरवाइज भाई अपने को क्या ज़रूरत है इतने सारे रैकेट्स रिव्यू करने की, but it's only for you people. Like share subscribe कर दो प्लीज़ यार, आप हमारी थोड़ी मदद कर दो, हम आपकी मदद कर रहे हैं। Now let's get to the video people. Getting to the specifications of the racket people, पहले आप देखो इसका आइसोमेट्रिक हेड शेप है, थोड़ा सा टेढ़ा लग रहा होगा क्योंकि हम लोग यूज़ करते हैं ये वाला रैकेट, इसलिए थोड़ा टेढ़ा लग रहा होगा। अदरवाइज आइसोमेट्रिक हेड शेप है इसका। That means you get a bigger sweeter spot. Sweet spot अगर आप लोगों को नहीं पता क्या होता है तो भाई sweet spot is the centre of the you know जो ये जो इतनी तारे लगी हुई है ना, जो ये सारी स्ट्रिंग्स लगी हुई है, जिसका जो सेंटर होता है ना, जहाँ पे रैकेट की सबसे ज़्यादा पावर होती है, जहाँ से रैकेट सबसे ज़्यादा पावर जनरेट करता है, उसे स्वीट स्पॉट बोला जाता है। तो आइसोमेट्रिक रैकेट्स में स्वीट स्पॉट जो है वो बड़ा होता है comparatively to the oval shaped rackets. ठीक है, simple. Now maximum string tension अगर हम लोग देखेंगे तो इसका 19 से 24 एलबीएस के बीच, यानी कि 24 एलबीएस इसका मैक्सिमम स्ट्रिंग टेंशन है, which is a good deal people. बहुत होता है 24 LBS string tension. Coming over here, यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो सिंगल पीस है, टू पीस टी जॉइंट नहीं है, तो सिंगल पीस टी जॉइंट, यानी कि ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा मिल जाती है। अगर हम लोग ऊपर जो हेड है इसका मटेरियल देखें, जो हेड जिससे बना हुआ है वो एल्यूमिनियम वाला है। Coming to the shaft now people, which is really exciting about this racket. पहले तो आप लोग देख लो यहाँ पे ब्रांडिंग है Nanoray 7000i की, जो ब्लू वाइट और ब्लैक में लिखा हुआ है। ग्रेफाइट मटेरियल है क्योंकि it's already mentioned here, graphite shaft है यहाँ पे, developed by Yonex Japan and made in China obviously people. And now if you see the flex, तो भाई this is a medium flex shaft. ठीक है, इतना भी नहीं हो रहा, you guys can see medium flex, ज़्यादा नहीं करूँगा टूट जाएगा, <laughs> बट ठीक है, you guys can see this is a medium flex, which is a good thing. मेरे हिसाब से मीडियम फ्लेक्स वाले रैकेट्स काफ़ी ज़्यादा बैलेंस होते हैं, डिफेंसिव ज़्यादा अच्छा हो जाता है और ऑफेंसिव भी उतना ही आपका अच्छा चल रहा होता है। ग्रिप साइज़ की तरफ अगर हम चलते हैं तो ये जी फोर ग्रिप साइज़ है। By the way this is not the original grip, वो ब्लैक वाली जो यूजुअल ग्रिप मिलती है योनेक्स में वही रहता है, बट जी फोर वाला है, so I think I really like this. पतली ग्रिप है तो मेरे छोटे हाथ है तो भाई अपने को ग्रिप पकड़ने में मस्त मिल जाती है। एंड पकड़ने की अगर मैं बात करूँ पीपल, तो भाई हल्का तो बहुत ज़्यादा हो जाता है ये वाला रैकेट। 80 ग्राम्स का है ये racket, that's it. So I think this is very impressive for me. एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पे आओ तो अगर आप इसकी ग्राफिक्स भी देखोगे ना तो मतलब थोड़े बहुत वेयर आउट हो गया। I put out images if you guys want. तो काफ़ी ज़्यादा योनेक्स की ब्रांडिंग यहाँ पे दी गई है, मतलब क्लासी है, मतलब अच्छे, मतलब वो थोड़े पुराने रैकेट्स होते हैं ना वैसे टाइप की फीलिंग आ रही है, मतलब क्योंकि पुराना रैकेट है तो वैसी फीलिंग ही आएगी पीपल। बट ऐसे looks good, the racket actually looks good. ये आपको शायद रेड कलर में भी मिल जाता है। अभी अपन ये रैकेट के साथ क्या करेंगे, अपन पहले इसके साथ खेलेंगे काफ़ी शॉट्स लूँगा मैं इसके साथ, फिर अपन डिसाइड करेंगे कि अपने लिए रैकेट अच्छा है कि नहीं है, और अच्छा है भी तो किन लोगों को एक्चुअली रैकेट खरीदना चाहिए। बनाओ तो सही। Playing so much with this racket, okay, I play with this racket in my society as well. ये रैकेट के साथ काफ़ी टाइम से एक्चुअली मैं खेल रहा हूँ। I really love this racket, to be very honest I really love this racket. I will give you three reasons why I love this racket, ठीक है। चलो पहले रीज़न की तरफ चलते हैं। द बिल्ड क्वालिटी, एल्यूमिनियम है, शाफ्ट, शाफ्ट क्या सॉरी हेड एल्यूमिनियम से बना हुआ है एंड जो शाफ्ट है वो ग्रेफाइट है। तो अगर घिस विस जाता है ना तो भाई टिक जाती है racket. To be very honest, concrete के ऊपर अगर आप लोग ऐसा ओपन खेल रहे हो, जैसा अगर हम खेल रहे हैं, इंडोर खेल रहे हो तो भाई कोई टेंशन है नहीं, पर अगर आप लोग यहाँ पे भी देखो ना तो भाई काफ़ी घिसने के आपको मार्क्स नज़र आ रहे होंगे, because it's like, कैसे मैं आप लोग को समझाता हूँ, सामूहिक racket, it's a very generic racket, सब लोग यूज़ करते हैं, it's very general, it's not specified to कि ये इसका रैकेट है उसका रैकेट है, वैसा सीन नहीं है people. Now coming to the second point which I love about the racket is that it is not a head heavy racket, it's a head light racket. जो बैलेंस पॉइंट है रैकेट का वो यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे कम है। इस तरह से मेरे को ये रैकेट पसंद आ जाता है, क्योंकि द ओनली रीज़न, वैसे मुझे हेड हैवी रैकेट ज़्यादा पसंद है, but the only reason because इसका जो शाफ्ट है वो मीडियम फ्लेक्स है भाई। मीडियम फ्लेक्स शाफ्ट मतलब बढ़िया, आपके ऑफेंसिव शॉट्स, आपके स्मैशेज, आपके दूर से जो आप मारते हो दूर, मतलब क्लियर जब हम करते हैं शटल कॉक, अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो जब आप ऊपर मारने के लिए क्लियर करते हो तो वैसे शॉट्स बहुत अच्छे जाते हैं। प्लस जो आप ड्रॉप्स डालना चाहते हो वो बहुत तगड़े तो नहीं, लेकिन मैं आपको कहता हूँ बड़े सॉफ्ट जाते हैं। जो सॉफ्ट टचेज है ना, जैसे प्यार प्यार से आप जो उठा देते हो, हल्के से फ्लिक करते हो, जो ड्रॉप्स डालते हो, वो बड़े प्यारे निकलते हैं इसमें से। तो यार ये मेरे को इसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है।
क्योंकि मैं आपको एक बात बताऊँ यार कि गेम कैसा होता है ना, आपको इस मतलब डिपेंड करता है आप किस तरह के प्लेयर हो, लेकिन आपके गेम जो है ना स्पेसिफाइड नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस रहना ही चाहिए कि अगर आप if you want to pull out a surprise in middle of a game तो आपके ड्रॉप में भी थोड़ा सा सॉफ्ट टच ऐसे हो जाए कि भाई तगड़े निकल गए, मतलब पता नहीं किस तरह इसने ड्रॉप कर दिया, तो उस तरह का थोड़ा गेम होना जहाँ पे सरप्राइजेज हो, तो वो ये रैकेट के साथ बहुत अच्छा हो सकता है। Which brings me to the final point. तीनों पॉइंट्स बता दिए, but the last thing that about this racket is the control. The only reason you guys should buy this racket, जो मैं स्टार्टिंग में कह रहा था क्यों खरीदना चाहिए, is the control of the racket. The control with the shuttle is extremely good in the price point that it comes in, वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। बट कंट्रोल के बारे में हम पहले बात कर लेते हैं क्योंकि इसका कंट्रोल बहुत अच्छा है। I really like, क्योंकि हैवी भी नहीं है, 80 ग्राम्स का इसका वेट है, हेड लाइट है, बट हेड लाइट सिर्फ इसलिए जम रहा है क्योंकि भाई मीडियम फ्लेक्स है, that's the only reason. Otherwise head heavy में आपके जो स्मैशेज होते हैं वो ज़्यादा पावरफुल जाते हैं, बट आउटडोर में इतना फ़र्क पड़ता नहीं है टू बी वेरी ऑनेस्ट। जब हवा नहीं होती है तब फिर भी आप लोग को पता चल जाता है। बट एट this point ये रैकेट के बारे में जो एक चीज़ जो मेरे लिए स्टैंड आउट ही कर जाती है वो यही है कि यार जो इसका जो कंट्रोल है वो बहुत तगड़ा है यार। This is a really good racket. I think I will recommend this to people who are beginners, intermediate ish, जो स्टार्टिंग में थोड़ा भी है इंटरमीडिएट लेवल के, उनके लिए मैं एडमिट करूंगा कि ये रैकेट आप लोग ले लो। Also with the racket people you get a nice cover which is by Nanoray, Yonex Nanoray की ब्रांडिंग यहाँ पे लिखी है, आप लोग देख सकते हो, योनेक्स यहाँ पे लिखा हुआ है। It's a good cover, मैं जेन्युइनली बोलता हूँ, पैडिंग वैडिंग भी अच्छे से अच्छी है, मतलब बुरा नहीं है, अच्छा है एक्चुअली। मतलब जेन्युइनली अनलाइक योनेक्स के जो सस्ते वाले रैकेट्स में कवर आते हैं वो इतने इंप्रेसिव नहीं होते, ईजिली चला जाता है। थोड़ी पैडिंग पैडिंग वैडिंग तो नहीं है, बट थोड़ा सा मोटापा ज़्यादा है कवर के अंदर। सो यहाँ हैंडल दिया हुआ है, लटका के भाई चल लो और क्या ही है, मतलब बाकी कवर अच्छा है। नैनो रे भी लिखा हुआ है तो भाई थोड़ा स्टैंड आउट हो जाता है। ग्रे थोड़ा यहाँ बना हुआ है, वाइट लहर है, योनेक्स लिखा हुआ है सिल्वर, सिल्की सिल्वर कलर में। तो I think it's this is a good, मतलब ऐसे ही होता है भाई, देखो जितने ज़्यादा पैसे दोगे ना कवर की क्वालिटी भी उतनी ही अच्छी आप लोगों को मिल जाती है। This is the cover of the racket which you get this with 7000 I Nanoray का पर्टिकुलरली। प्राइस ऑफ this racket जिसमें आ जाता है भाई वो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, which is 1550 rupees. भाई this is a good deal, मैं आप लोगों को जेन्युइनली बताता हूँ, this is a good deal if you are थोड़ा, मैंने जैसे कि बताया बिगिनर में अच्छा रैकेट देख रहे हो या इंटरमीडिएट इश में भी अगर आप देख रहे हो, go for this racket people. You get this racket in blue colour फिलहाल जो मेरे हाथ में, also in red colour you get this racket. The most like मैं कैसे बताऊँ आप लोग को, जो एक्चुअल डील ब्रेकर है about the racket is the price point and the balance of the racket, जो कि मीडियम फ्लेक्स है plus which gives you the control. तो कैसे एक थोड़ी हायरार्की टाइप्स हो गई कि भाई हाँ ठीक है, लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट, राइट से सीधा, मतलब it's all a map kind of you know things add on. मतलब ये रैकेट में ऐसे ही कुछ भी नहीं है, because durability है क्योंकि एल्यूमिनियम वाला हेड है, शाफ्ट ग्रेफाइट वाला है इसका, स्ट्रिंग टेंशन 19 से 24 एल बी एस की हो जाती है, शाफ्ट मीडियम फ्लेक्स है। तो ये सारी चीज़ें एड ऑन एड ऑन करके एक अच्छा रैकेट इसको जेन्युइनली बना देती है। नैनो रे देखो यार, वैसे भी जो Nanoray series है योनेक्स की काफ़ी ज़्यादा फेमस है, a lot of people buy Nanoray के ही रैकेट्स जो बिगिनर्स होते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा you know popular rackets basically और योनेक्स के नैनोरे वाले ही होते हैं। वॉल्ट्रिक है, एस्ट्रॉक्स है, बट नैनोरे मैंने काफ़ी ज़्यादा कॉमन देखा है, जो मैं जनरली देखता हूँ लोगों के पास होते हैं या नहीं होते। उस सेगमेंट में भाई ये रैकेट तो अच्छा काम आ जाता है। Also one last thing before we end this video people, आप लोग मेरे को बोलते रहते हो भाई नैनो रे ले आओ, ये ले आओ, वो ले आओ। I try to get every racket possible people. थोड़ा टाइम लगता है भाई, थोड़ा पेशेंस रख लिया करो, थोड़ा सा इट टेक्स थोड़ा time for me to search the racket, play with it and then do my research and then tell you guys about it, क्योंकि भाई अपन जेन्युइन बनाते हैं। माई थिंग इज़ कि मेरे को जो फील होता है about the racket I tell you. क्या यू कैन डिसअग्री ऑब्वियसली, किसी को लगता होगा कि सही नहीं है गलत है, बट ठीक है यार मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, अपने लिए यार अपन परिवार जैसे, परिवार के जैसे रहा करो। It's very sweet of you guys, the kind of love I get, the kind of support I get, it's very sweet. But थोड़ा पेशेंस रखा करो, हर रैकेट आएगा धीरे धीरे करके। मेरे को खुद को मन करता है यार कितने सारे रैकेट्स आते हैं, सबके अलग अलग जाके रिव्यू करो, बनाओ। Anyway coming to the end of the video people, Nanoray 7000i चुम्मा रैकेट है। इसका एक मॉडल और आता है just by the way people, 6000i वाला। So that is also good racket, same specifications, but I think 7000i is much better. So yes, I think we have to end the video now. Like share subscribe कर देना प्लीज़। कैसा लगा मुझे बता देना। आई टोल्ड यू ये रैकेट पे सारी चीज़ें एड ऑन है। क्यों ये रैकेट अच्छा है, हेड लाइट है, मीडियम फ्लेक्स है, कंट्रोल अच्छा है, स्ट्रिंग टेंशन 19 से 24 L B S and it's only 80 grams people. इसलिए ये रैकेट मैं लूँगा। जितने शॉट्स लेते हैं, ड्रॉप्स दिए, सॉफ्ट टचेस बहुत इंप्रेसिव थे। I hope you like this video, informative लगाओ, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। घर वालों के साथ शेयर कर दिया करो, दोस्तों को बोल दिया करो, सब्सक्राइब कर दिया करें। And see you guys next time.